मेरे चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज मैं ढेर सारे tlms लेकर आई हूँ, जिसको बनाना बहुत आसान है। इसे हम कम समय में और बहुत ही कम खर्चे में बना सकते हैं। मैंने ये पहला बनाया है ए और एन का यूज, जिससे हम बच्चों को ए और एन का यूज बहुत आसानी से सिखा सकते हैं। ये इंग्लिश का tlm है। हम बच्चों को बता सकते हैं ए ई आई ओ यू के साथ एन लगता है। ए ई आई ओ यू इन्हें हम वॉवेल्स कहते हैं, बाकी बचे हुए को कॉन्सोनेंट कहते हैं। और मेरा ये नेक्स्ट tlm है सप्ताह के दिनों के नाम। इसे हम क्लासरूम में टांग सकते हैं और बच्चों को इसे याद करा सकते हैं। और अब मेरा है ये नेक्स्ट tlm, ये इंग्लिश में है सप्ताह के दिनों के नाम, संडे मंडे। इसको भी क्लासरूम में टांग सकते हैं और बच्चों को इसे याद करा सकते हैं। इसे बनाना काफ़ी इजी और काफ़ी आसान है। नेक्स्ट है अनुवर्ती संख्या, पूर्ववर्ती संख्या। तो इसमें नंबर्स दिए हुए हैं और इसके अनुवर्ती संख्या, पूर्ववर्ती संख्या बच्चों को सिखाना होता है, उन्हें समझाना होता है। और मैंने इसे कवर कर रखा है जिससे बच्चे बताएंगे और फिर उसे खोल के इसे देख सकते हैं उनका आंसर सही है या गलत। तो ये भी काफ़ी आसान सा tlm था, काफ़ी इंटरेस्टिंग सा था। अब यह मेरा नेक्स्ट tlm, और जिसे स्टोरी टेलिंग पपेट कहते हैं। इसमें मैंने जिसमें मैंने फैमिली मेम्बर्स को बनाया है, दादा दादी, मम्मी पापा, भाई बहन। तो इससे हम स्टोरी में इन कैरेक्टर्स को यूज करके बच्चों को कहानियाँ सुना सकते हैं। तो ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग सा है और काफ़ी यूजफुल है। इसे बनाना काफ़ी आसान है। ये है मेरा नेक्स्ट पपेट, जिसमें मैंने खरगोश और भालू बनाया है। ये थर्ड काफ़ी इंटरेस्टिंग है क्योंकि मैंने इसमें दो छेद कर रखे हैं, इसमें मैंने हाथ लगा के इसे मैं चला सकती हूँ। इससे स्टोरी सुनाना काफ़ी अच्छा लगेगा, बच्चों को एक काफ़ी इंटरेस्टिंग लगेगा, उनका पूरा ध्यान इस पपेट पे रहेगा और स्टोरी पे रहेगा। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग सा है। और इसको ये भी मैंने जीरो इन्वेस्टमेंट से बनाया है, सादे कार्ड यूज करके। ये बिल्कुल ही इसमें जीरो कॉस्ट है। और इसी तरह मेरा ये ये नेक्स्ट पपेट है हाथी। इसके मैंने सूंड की जगह एक छेद कर रखा है जिसमें हम उंगली डाल के एज अ सूंड इसको यूज करेंगे और बच्चों को काफ़ी इंटरेस्टिंग लगेगा उन्हें स्टोरी सुनने में। तो आपको ये मेरे ये पपेट्स कैसे लगे आप हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। ये है मेरा नेक्स्ट, जिसे मैंने एक गोस्ट को पपेट बनाया है। जब भी स्टोरी में भूत वाली स्टोरी होती है तो मैंने इसे भी यूज किया है। इसमें हम इसे फिंगर में डाल के स्टोरी में सुना सकते हैं। मेरे सारे tlms zero investment में, जिसमें कोई खर्च नहीं है और इसे बनाना भी काफ़ी आसान है। और फिर अब मेरा ये है नेक्स्ट पपेट, जिसे मैं इसमें फिंगर में पहन के स्टोरी सुना सकती हूँ। मैं इसमें पपेट्स के स्टोरी टेलिंग पपेट्स के डिफरेंट टाइप लेके आई हूँ, जिस जिसमें मैंने कुछ स्टिक्स पे लगा रखे हैं, कुछ कुछ इसमें फिंगर्स में पहन सकते हैं और कुछ फिंगर्स में डाल के उसे वॉक करते हुए दिखा सकते हैं। तो ये डिफरेंट टाइप्स के पपेट हैं जिसे हम स्टोरी में यूज करते हैं। तो आपको ये मेरे सारे पपेट्स कैसे लगे? इसे बनाना काफ़ी आसान है और बहुत कम समय में बन जाता है और इसमें हमारा कोई आ, कोई इसमें ज़्यादा खर्च नहीं लगता। तो आपको मेरे सारे पपेट्स कैसे लगे आप हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। तो सारे tlms एक एक करके दिखाती हूँ। ये मेरे आज के सारे tlms काफ़ी यूजफुल हैं और आप सब हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको किस टॉपिक पे tlms चाहिए। आप सभी की कमेंट्स मैं ज़रूर पढ़ती हूँ। आपके कमेंट्स के हिसाब से मैं वीडियो भी लेकर आती हूँ। आपको किस टॉपिक पे tlm चाहिए आप हमें कमेंट्स ज़रूर करिएगा।